Hello everyone, आप सभी का Impact Education Hub के ऑनलाइन प्लेटफॉर्म पर हार्दिक स्वागत है। फ्रेंड्स, आज की इस क्लास में अपन बात करने वाले हैं फंडामेंटल ऑफ एग्रीकल्चरल एक्सटेंशन के बारे में। आपके सेकंड सेमेस्टर में bscagriculture 2nd semester के अंदर ये कोर्स चलता है, तो उससे रिलेटेड आज की अपनी क्लास रहने वाली है। आज की अपनी ये फर्स्ट क्लास रहने वाली है। इस क्लास में अपन डिस्कस करने वाले हैं एजुकेशन के बारे में। एजुकेशन यानी शिक्षा क्या होती है। इसके अलावा अपन देखेंगे कि जो एजुकेशन है, शिक्षा है, उसके टाइप कौन-कौन से हैं, उसके प्रकार कौन-कौन से हैं। इन सब के बारे में इस क्लास में अपन डिस्कस करने वाले हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं अपन आज की क्लास को। सबसे पहले अपन बात करेंगे आज एजुकेशन के बारे में, शिक्षा के बारे में अपन बात करेंगे कि शिक्षा आखिर होती क्या है। जैसे आप लोग भी एजुकेशन कर रहे हो तो उसके बारे में अपन डिस्कस करने वाले हैं कि एजुकेशन से क्या चेंज होगा, एजुकेशन की definition है वो क्या होती है। तो education is the process of developing capability of the individual. Education एक ऐसी प्रोसेस है जिसके थ्रू एक ऐसी कैपेबिलिटी इंडिविजुअल, अ, पर्सन है उसके अंदर डेवलप हो जाती है, जिससे वो क्या कर सकता है, किसी भी, अ, कंडीशन के अंदर अगर वो फंसा हुआ है या किसी स्थिति के अंदर है वो, तो पर्याप्त रूप से वो डिसीजन ले सके, ऐसी कैपेसिटी उसके अंदर डेवलप हो जाती है एजुकेशन से। तो education is the process of developing capability of the individual so that they can be adequately response to their situation. जिस भी सिचुएशन में हो वो उसके प्रति वो प्रतिक्रिया दे सके, एक्शन या रिएक्शन वो कर सके, तो उसको अपन एजुकेशन कह सकते हैं। यानी आप कह सकते हो, हिंदी के अंदर आप कह सकते हो कि शिक्षा व्यक्ति की क्षमता विकसित करने की एक प्रक्रिया है। क्या डेवलप करेगी ये? कैपेसिटी उसकी डेवलप करेगी, क्षमता उसकी डेवलप करेगी। शिक्षा व्यक्ति की एक क्षमता विकसित करने की, अ, प्रक्रिया है जिसमें व्यक्ति है अपनी स्थिति पर पर्याप्त रूप से एक्शन के प्रति वो क्या देख सकता है, अ, एक रिएक्शन दे सकता है, प्रतिक्रिया दे सके, उसी को अपन एजुकेशन कहते हैं। चलिए अपन बात करते हैं <clears throat> इसकी मेन definition की कि मेन definition एजुकेशन की आप क्या कह सकते हो, यानी एजुकेशन से आप में क्या-क्या चेंज होने वाला है। जैसे आपका बिहेवियर है वो चेंज हो जाएगा, आपका नॉलेज चेंज हो जाएगा, आपकी स्किल्स है वो इम्प्रूव हो जाएगी, आपकी वैल्यूज है वो इम्प्रूव हो जाएगी, तो उसी को अपन एजुकेशन कहते हैं। जैसे एजुकेटेड होगा उसको आप देख के बता सकते हो, उससे बात करके आप बता सकते हो, क्योंकि आप उसका बिहेवियर देखोगे, उसकी स्किल देखोगे, उसका नॉलेज देखोगे, वो सब आपको उससे बात करने पे पता चल जाएगा। तो आप बता सकते हो कि ये पर्सन एजुकेटेड है, ये अनएजुकेटेड है। तो it is the process of bearing desirable change into the behaviour, यानी व्यक्ति के बिहेवियर में डिजायरेबल चेंज होना चाहिए of human being in terms of knowledge, attitude, skill, value and habits. यानी क्या क्या चेंज होना चाहिए उसके बिहेवियर में, उसके नॉलेज के अंदर चेंज हो जाए, यानी उसके ज्ञान के अंदर चेंज हो जाए, उसके एटीट्यूड में चेंज हो जाए, स्किल में उसमें इंप्रूवमेंट हो जाए, वैल्यूज और हैबिट्स उसकी चेंज हो जाए, तो उसी को अपन क्या कह सकते हैं, एजुकेशन कह सकते हैं, या एजुकेटेड पर्सन आप उसको कह सकते हो। यानी आप कह सकते हो कि ये ज्ञान, दृष्टिकोण, कौशल है, मूल्यों है, आदत है, उनके संदर्भ में मनुष्य के व्यवहार में जो भी डिजायरेबल परिवर्तन लाने की जो प्रक्रिया है, प्रोसेस है, उसी को अपन एजुकेशन कहते हैं, शिक्षा कहते हैं। तो चलिए बात करते हैं अपन एजुकेशन के Types की, कि एजुकेशन है वो कितने प्रकार की होती है या कौन-कौन से इसके टाइप है। तो सबसे पहले बात करते हैं, there are mainly three type of education. तो एजुकेशन है, शिक्षा है, वो मुख्यतः तीन प्रकार की होती है, तीन इसके Types हैं। बात करते हैं अपन वन बाय वन। पहला है फॉर्मल एजुकेशन, दूसरा है इनफॉर्मल एजुकेशन और थर्ड है नॉन फॉर्मल एजुकेशन। पहले बात करते हैं अपन फॉर्मल एजुकेशन की। जो फॉर्मल एजुकेशन है इसको आप कह सकते हो औपचारिक शिक्षा, हिंदी के अंदर आप कह सकते हो औपचारिक शिक्षा। दूसरी है अपने पास में इनफॉर्मल, इसको आप कह सकते हो अनौपचारिक, अनौपचारिक शिक्षा। और थर्ड जो अपने पास में है वो है नॉन फॉर्मल, आप कह सकते हो हिंदी के अंदर गैर औपचारिक शिक्षा, गैर औपचारिक शिक्षा। तो ये हिंदी की बात हो गई। जो हिंदी मीडियम के स्टूडेंट हैं उनके लिए अपन हिंदी में भी साथ में लेके चल रहे हैं, तो उनको भी ज़्यादा एग्जाम में प्रॉब्लम ना आए। और इसके अलावा मैं आप लोगों को यही सजेस्ट करूंगा कि आप इंग्लिश लैंग्वेज को प्रीफर करें, इंग्लिश में आप पढ़ना लिखना है वो स्टार्ट करें, क्योंकि आपके फ्यूचर के लिए ये लैंग्वेज है वो बहुत ही अच्छी रहने वाली है। क्योंकि कॉम्पिटिटिव एग्जाम अगर आप आगे देने वाले हो या प्री पीजी का एग्ज़ाम आप देने वाले हो, मास्टर डिग्री आपको करनी है, पीएचडी डिग्री अगर आपको एग्रीकल्चर में करनी है, तो उसके जो सारे एग्ज़ाम आपके होने वाले हैं, जैसे एंट्रेंस टेस्ट लगता है आपके जेईटी का या जो भी अपने सीयूईटी का एंट्रेंस टेस्ट लगता है ग्रेजुएशन के अंदर आपको अगर एडमिशन लेना है bscagriculture के अंदर, तो वैसे ही अगर आपको मास्टर डिग्री के अंदर एडमिशन लेना है तो उसके लिए जो टेस्ट लगता है उसका जो पेपर होने वाला है वो इंग्लिश लैंग्वेज के अंदर ही होता है। तो आपको इंग्लिश लैंग्वेज पे है वो कंसंट्रेशन करना है, इसी पे आपको फोकस करना है। तो चलिए बात करते हैं अपन वन बाय वन। सबसे पहले अपन बात करेंगे फॉर्मल एजुकेशन की। <coughs> फॉर्मल या औपचारिक शिक्षा, फॉर्मल एजुकेशन या औपचारिक शिक्षा। तो ये जो शिक्षा होती है, जैसे स्कूल के अंदर आप क्या करते हो, एक आपको प्रॉपर सिलेबस दिया जाता है, एक प्रॉपर सिलेबस होता है, एक्सपर्ट टीचर होता है, वो आपको पढ़ाता है। जैसे मैं आपको यहाँ पे पढ़ा रहा हूँ, आप लोग पढ़ रहे हो, अपना प्रॉपर सिलेबस है, सिलेबस के अंदर ये टॉपिक है, उसी को अपन डिस्कस कर रहे हैं। ये नहीं कि कहीं की बात अपन कहीं कर रहे हैं, तो वो चीज़ें अपन इस एजुकेशन के अंदर नहीं करते हैं। जो भी आपको स्कूल के अंदर, कॉलेज के अंदर जो भी शिक्षा दी जाती है जिसके अंदर रूल रेगुलेशन होते हैं, तो वो जो शिक्षा होती है, एजुकेशन होती है, वो होती है फॉर्मल एजुकेशन या आप कह सकते हो औपचारिक शिक्षा।
Formal education corresponds to a systematic, यानी सिस्टमेटिक होगी, ऑर्गेनाइज्ड एजुकेशन मॉडल। ये एक सिस्टमेटिक प्रोसेस होती है, यानी व्यवस्थित और संगठित शिक्षा मॉडल से ये मेल खाती है। व्यवस्थित होगा, सिस्टमेटिक होगा और संगठित होगा। ऑर्गेनाइज्ड एजुकेशन जो शिक्षा मॉडल है उससे ये संबंधित होगा, उससे मेल खाती है। Structured and administrated according to the to a given set of laws and norms. इसके अंदर प्रॉपर नियम होंगे, कानून कायदे होंगे। ऐसे नहीं कि आप जिसका आपका मन करे तब आपने पढ़ लिया, आप जो चीज़ पढ़ना चाहते हो वो आपने पढ़ लिया, वो आप नहीं कर सकते इसके अंदर। इसके अंदर आपको प्रॉपर नॉर्म्स होंगे, रूल्स होंगे, रेगुलेशन होंगे, उनके अकॉर्डिंग ही आपको पढ़ना पड़ेगा। It corresponds to the education process normally adopted by our schools and universities. अपन जो स्कूल्स और यूनिवर्सिटीज यानी कॉलेज के अंदर जो भी अपन एजुकेशन पढ़ते हैं वो सारी किसके अंदर आती है भाई? फॉर्मल एजुकेशन के अंदर आती है। तो कुल मिला के आप कह सकते हो कि जो फॉर्मल एजुकेशन होती है उसके अंदर रूल्स होते हैं, रेगुलेशन होते हैं, नियम कायदे होते हैं, प्रॉपर एक सिलेबस होता है, उसके अकॉर्डिंग ही आपको पढ़ना होता है। तो उस एजुकेशन को अपन कहते हैं फॉर्मल एजुकेशन। नेक्स्ट है फॉर्मल जो एजुकेशन होती है उसके अंदर अपन देखते हैं कि क्या-क्या पॉइंट्स होते हैं, क्या-क्या चीजें अपन उसमें कवर कर सकते हैं। जैसे planned with a particular end in view, ऐसे अपन इसको प्लान करते हैं जिसके लास्ट के अंदर एक पर्टिकुलर अपना ऑब्जेक्टिव हो, अपने को वो चीज़ है वो प्राप्त हो सके। जैसे आप कॉलेज के अंदर पढ़ाई करते हो तो आपको लास्ट में एक डिग्री मिलती है, डिग्री मिलती है, सर्टिफिकेट मिलता है, तो उस पर अपन बेसिस होता है ये। इसके अलावा limited to a specific period, इसका एक स्पेशल ड्यूरेशन होता है। जैसे छः महीने का है, आपके bscagriculture का जो कोर्स होता है, डिग्री होती है वो चार साल की होती है, तो एक प्रॉपर उसका ड्यूरेशन है। तो ये एक ड्यूरेशन में निर्धारित होती है। ऐसे नहीं कि आप दस साल तक वही चीज़ पढ़ते जा रहे हो या छः महीने की है लेकिन आपने एक महीना ही पढ़ा, तो वो इसके अंदर नहीं आता है। इसमें नियम कायदे होते हैं तो वो प्रॉपर एक पीरियड के अंदर आपको करना पड़ता है। Well defined and systematic curriculum, इसके अंदर जो सिलेबस होता है एक तो वो फिक्स होता है और वेल डिफाइंड यानी सिस्टमेटिक होता है, वेल डिफाइंड होता है, परिभाषित होता है, जिसको आपको पढ़ना ही पड़ता है। Given by specially qualified teachers, और ये जो एजुकेशन आपको दी जाती है वो क्वालिफाइड टीचर्स के द्वारा दी जाती है। ऐसा नहीं कि कोई भी आपको जिसको नॉलेज नहीं है वो भी आपको एजुकेशन दे रहा है। इसके अंदर पर्टिकुलर सिलेबस होगा, प्रॉपर सिलेबस होगा, डिफाइंड सिलेबस होगा और पर्टिकुलर जो टीचर है, स्पेशलिस्ट है, वो आपको पढ़ाने वाला है। जैसे आप लोग एजुकेशन कर रहे हो, आप लोग पढ़ रहे हो, मैं आप लोगों को पढ़ा रहा हूँ, तो ये एक अपनी एक फॉर्मल एजुकेशन है।
Includes activities outside the classroom. इसके अलावा जो क्लासरूम है उसके बाहर की जो एक्टिविटीज़ होती है, जैसे स्कूल्स के अंदर आपने देखा होगा गेम्स होते हैं, रूल रेगुलेशन के साथ में होते हैं, तो वो भी फॉर्मल एजुकेशन के अंदर अपने आते हैं। ऑब्जर्व्स स्ट्रिक्ट डिसिप्लिन, इसके अंदर एक स्पेसिफिक डिसिप्लिन मेंटेन करना पड़ता है आपको, यानी आपको रूल रेगुलेशन है वो फॉलो करने पड़ेंगे। जैसे आप स्कूल में पढ़ते हो, जैसे छः घंटे आपकी क्लासें लगती है तो छः घंटे आपको पढ़ना ही पड़ेगा। ऐसे नहीं कि आपने क्लास में बंक कर दिया, किसी कारणवश आप कर सकते हो, लेकिन ऐसे आप डेली नहीं कर सकते। तो इसमें प्रॉपर डिसिप्लिन के साथ में जैसे आपकी ड्रेस फिक्स होती है तो वो आपको डिसिप्लिन मेंटेन करना पड़ता है। तो ये सारी चीज़ें अगर किसी एजुकेशन के अंदर होती है तो वो होती है फॉर्मल एजुकेशन, या हिंदी के अंदर आप कह सकते हो औपचारिक शिक्षा। तो ये बात हो गई अपने फॉर्मल एजुकेशन की। नेक्स्ट अपन बात करते हैं इनफॉर्मल एजुकेशन की, यानी अनौपचारिक शिक्षा। अनौपचारिक अनौपचारिक शिक्षा। So informal education is quite diverse from formal education. जो इनफॉर्मल एजुकेशन है, जो औपचारिक अनौपचारिक शिक्षा है, जो अपनी औपचारिक शिक्षा अपन ने पढ़ी है उससे ये अलग है, उससे डिफरेंट है, उससे डाइवर्स है। And particularly from from non formal education, और जो नॉन फॉर्मल एजुकेशन है उससे भी ये अलग है। अपनी जो फॉर्मल एजुकेशन है उससे अलग है और नॉन फॉर्मल एजुकेशन है उन दोनों से ये डिफरेंट है। लेकिन कभी-कभी क्या होता है, उन दोनों से ये क्लोजली रिलेशन में हो सकती है। Maintain in certain case it is capable of maintaining a close relationship with both. कभी-कभी दोनों से आसपास से रिलेटेड ये हो सकती है। लेकिन आपको ध्यान रखना है कि जो फॉर्मल एजुकेशन थी उसमें रूल रेगुलेशन थे, प्रॉपर सिलेबस था, पर्टिकुलर टीचर पढ़ाता है। लेकिन जो इनफॉर्मल एजुकेशन होती है उसमें ऐसा कुछ नहीं होता है। एक व्यवस्थित तो होता है, जो अपनी अनौपचारिक शिक्षा होती है एक व्यवस्थित संगठित शिक्षा मॉडल से मेल नहीं खाती है, ये आप कह सकते हो। इसके अंदर प्रॉपर अपना कोई सिलेबस नहीं होता है। जैसे आप कहीं रास्ते में जा रहे हो, कोई आपको मिला, कोई भी आपको ज्ञान की बात कह के चला गया, तो वो जो शिक्षा होती है, वो जो एजुकेशन होती है, वो होती है अनौपचारिक इनफॉर्मल एजुकेशन, जिसके अंदर कोई रूल रेगुलेशन नहीं होता है। ये एजुकेशन है वो आप कहीं पे भी ले सकते हो और आपको ये एजुकेशन है वो लाइफ टाइम मिलने वाली है। जैसे जैसे आप किसी पर्सन से मिलते हो, कहीं पे भी आप चाय की थड़ी पे बैठे थे, किसी ने कोई बात बोली, वो आपको अच्छी लगी होगी, तो वो एजुकेशन जो होगी वो होगी इनफॉर्मल एजुकेशन, अनौपचारिक शिक्षा। लेकिन जो अनौपचारिक शिक्षा होती है कभी-कभी आपको नुकसान भी पहुंचा सकती है। It does not correspond to an organised and systematic view education. इसके अंदर ना तो कोई ऑर्गेनाइज्ड और सिस्टमेटिक सिलेबस होता है, इसके अंदर कोई चीज़ें हैं वो सिस्टमेटिक नहीं होती है, ये आपको ध्यान रखना है। Informal education life long process, ये एक लाइफ लॉन्ग चलने वाली प्रोसेस है, यानी पूरे जीवन आपको ये सीखने को नॉलेज आपको मिलता रहता है, तो वो जो एजुकेशन होती है वो होती है इनफॉर्मल एजुकेशन। किसी भी पर्सन के थ्रू आपको मिल सकती है, लाइफ टाइम आपको मिलती रहने वाली है, तो वो इनफॉर्मल एजुकेशन होती है। तो ये आपको ध्यान रखना है। In which improve knowledge, skill, attitude. इसके अंदर भी आपकी स्किल है वो इम्प्रूव होगी, नॉलेज आपका इम्प्रूव होगा, लोगों से आप मिलोगे तो बातें उनकी सुनोगे तो कुछ नॉलेज आपको उनकी बातों से मिलता है, लेकिन उसमें प्रॉपर कोई सिलेबस नहीं होता है, ना वो प्रॉपर आपको टीचर होता है आपके लिए। तो किसी भी पर्सन से आपको अगर कुछ बात मिलती है, नॉलेज मिलता है, तो वो सारी जो नॉलेज होगी वो किस में आएगी, इनफॉर्मल में आएगी, अनौपचारिक शिक्षा के अंदर आएगी। तो ये आपको ध्यान रखना है। इसके अंदर अपन देखते हैं इंसिडेंट, इंसिडेंशियल एंड स्पॉन्टेनियस, यानी एक जैसे ही आप किसी अचानक किसी व्यक्ति से मिल गए तो वो जो शिक्षा आपको मिलने वाली है, इंसिडेंट से आप मिल गए तो वो जो शिक्षा मिलती है आपको वो इनफॉर्मल एजुकेशन होती है। नॉट प्री प्लान्ड, कोई पहले प्लान नहीं होता है, इसमें कोई प्लान नहीं होता है, कहीं पे भी आपको ये एजुकेशन मिल सकती है, कोई सिलेबस इसका फिक्स नहीं होता है, कोई रूल रेगुलेशन इसके अंदर नहीं होते हैं। Not imparted by any specialised agency, और ये जो एजुकेशन है आपको कोई स्पेशल एजेंसी नहीं होती है, कोई संस्थान नहीं होती है जो आपको ये एजुकेशन है वो प्रोवाइड करवाती है। जैसे अपन ने फॉर्मल के अंदर देखा था स्कूल कॉलेज के अंदर मिलती है, तो वो तो एक संस्था हो गई, एजेंसीज हो गई, इसके अंदर ऐसी कोई एजेंसी नहीं होती है जो आपको ये एजुकेशन है वो देती है। नो प्रिस्क्राइब्ड टाइम टेबल और कुरिकुलम, इसके अंदर ना तो कोई पाठ्यक्रम होता है, ना कोई सिलेबस होता है, ना कोई इसमें टाइम टेबल होता है, कोई टाइम टेबल, कोई रूल रेगुलेशन, ना कोई सिलेबस इसके अंदर फिक्स होता है। May be in negative also, और कभी-कभी ये जो एजुकेशन है, इनफॉर्मल जो एजुकेशन है वो आपके लिए नुकसानदायक भी हो सकती है, नेगेटिव भी हो सकती है, ये भी आपको ध्यान रखना है। जैसे मैंने आपको कोई बात बोली वो आपके लिए ज़रूरी नहीं है कि फ़ायदेमंद ही हो, वो आपके लिए नुकसानदायक भी हो सकती है, तो ये आपको ध्यान रखना है। थर्ड जो एजुकेशन होती है वो होती है नॉन फॉर्मल, या आप कह सकते हो गैर औपचारिक, गैर औपचारिक, नॉन फॉर्मल या गैर औपचारिक education. It is organised and systematic education activities carried on outside the framework of the formal system. जो फॉर्मल एजुकेशन था उसके अंदर क्या था, एक प्रॉपर ऑर्गेनाइज सिस्टमेटिक और रूल रेगुलेशन थे, लेकिन इस एजुकेशन के अंदर क्या होता है, एक रूल रेगुलेशन थोड़ा बहुत अपन मेंटेन करके चलते हैं, लेकिन ऐसे नहीं कि जो आपको प्रॉपर किसी चीज़ पर्टिकुलर टॉपिक पे आपको शिक्षा दी जाती है, ऐसा नहीं है। इसमें एक ग्रुप होता है मनुष्य का ऐसा, या आप कह सकते हो कि ऐसे फार्मर्स जिनका एक समूह होता है, जिनका ऑब्जेक्टिव है वो एक होता है, तो उनको अपन एक ऑब्जेक्टिव के प्रति कुछ नॉलेज प्रोवाइड करवाते हैं, कुछ ज्ञान अपने को उनको प्रोवाइड करवाते हैं। जैसे मैंने बोल दिया कि फार्मर फील्ड अपने को करना है, फील्ड पे जाते हैं 10-15 वहाँ के जो फार्मर्स होते हैं उनको इकट्ठा करते हैं और उनको फार्मिंग से रिलेटेड, एग्रीकल्चर से रिलेटेड कुछ टेक्निक्स है या कुछ न्यू इनोवेशन है तो वो अपन उनको बता के आ जाते हैं। तो वो उनके लिए जो एजुकेशन होती है वो होती है गैर औपचारिक। ये दोनों का मिश्रण भी आप कह सकते हो। इसके अंदर कुछ रूल्स रेगुलेशन थोड़ा बहुत इसके अंदर होते हैं, लेकिन पर्टिकुलर सिलेबस नहीं होता है। और अपन इन उन लोगों को ये प्रोवाइड करवाते हैं जो सेम ग्रुप से बिलोंग करते हैं, होमोजीनियस ग्रुप से बिलोंग करते हैं। Derive from the expression of formal education, जो अपनी फॉर्मल एजुकेशन है उसी से ये ड्राइव होती है। इसके अलावा outside the realm of formal education, जो फॉर्मल एजुकेशन है उससे ये थोड़ा सा डिफरेंट होती है, उससे अलग होती है। To be organise for a homogeneous group, homogeneous से मतलब है कि ऐसे मनुष्यों का ग्रुप, ऐसे फार्मर्स का ग्रुप जो जिनका ऑब्जेक्टिव है, जिनका जो उद्देश्य है वो सबका समान हो, तो उन उन फार्मर्स को अपन जो ट्रेनिंग प्रोवाइड करवाते हैं या कुछ एजुकेशन या उनके लिए जो इंफॉर्मेटिव हो, उनके लिए फ़ायदेमंद बात हो, तो वो अपन अगर उनको बताते हैं तो वो जो एजुकेशन होती है वो होती है non formal education. Serving the need of the identified groups, और उन ग्रुप की जो नीड होती है, ज़रूरत होती है, उसके हिसाब से अपन उनको शिक्षा है वो प्रोवाइड करवाते हैं। तो गैर औपचारिक शिक्षा के अंदर आप कह सकते हो कि गैर औपचारिक शिक्षा में ये एक विशेष समूह को, विशेष चयनित समूह होता है, उसी को अपन शिक्षा प्रदान करते हैं। ऐसे नहीं कि सभी को अपन एजुकेशन प्रोवाइड करवाते हैं, एक विशेष ग्रुप होता है, होमोजीनियस ग्रुप होता है, उसी को अपन एजुकेशन प्रोवाइड करवाते हैं। गैर औपचारिक प्रणाली के बाहर जो अपन संगठित और व्यवस्थित शिक्षा प्रोवाइड करवाते हैं वो अपने आती है नॉन फॉर्मल एजुकेशन के अंदर। यानी इसका पर्टिकुलर कोई स्थान नहीं होता है। जैसे फार्मर फील्ड है, फार्मर फील्ड पे अपन ने दस फार्मर इकट्ठे किए और उनको बिठा के अपन ने एजुकेशन दे दी, उनको नॉलेज दे दिया, किसी भी टेक्निक के बारे में अपन ने उनको बता दिया, तो वो जो एजुकेशन होती है वो होती है नॉन फॉर्मल एजुकेशन। तो दोस्तों इस क्लास में अपन ने देखा कि शिक्षा एजुकेशन क्या होती है। इसके अलावा शिक्षा के Types अपन ने देख लिए, फॉर्मल एजुकेशन, इनफॉर्मल एजुकेशन और non formal education. I hope आपको क्लास है वो अच्छी लगी होगी। अगर आपको क्लास अच्छी लगी हो तो कमेंट करके ज़रूर बताएं और ये क्लास है वो आप अपने सभी फ्रेंड्स के साथ में शेयर ज़रूर करें। तो मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में, तब तक के लिए थैंक यू। Okay good.